नमस्कार दोस्तों, बर्निंग्स में आपका स्वागत है। होप करते कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। काफ़ी दुखद न्यूज़ सुनने को मिलता है हमेशा, जो कि न्यूज़पेपर उठाओ वहाँ पे किसी का स्टेटस देखो वहाँ पे। आज वैसा ही फिर से <clears throat> एक स्टेटस दिखा और फिर मैं उस बात को सोचने पे मजबूर हो गया और फिर मुझे लगा कि नहीं, एक बारी और मैं इस पे वीडियो बनाऊंगा। पहले भी वीडियो बनाया हूँ, फिर से एक वीडियो बना रहा हूँ। देखो, लाइफ में सुसाइड ऑप्शन नहीं है और मुझे लगता है कि वर्स्ट से वर्स्ट कंडीशन भी अगर हमारे पास आ जाए तो हम सुसाइड नहीं कर सकते हैं। तो फिर सवाल आता है, भैया सुसाइड हो क्यों जाता है, कर क्यों लेते हैं लोग सुसाइड? इसी के लिए मैं आया हूं। दोस्त, अगर तुमको थोड़ा भी लगता है you are not able to manage, see suicide is just a outcome of your mind. ऐसा नहीं है कि सुसाइड जो होता है वो कोई प्रेत आत्मा आ गई और वो आपको मजबूर कर दिया, ऐसा कुछ नहीं होता है। ये जो ब्रेन है ना वो बहुत ज़्यादा पावरफुल है और मैं इस वीडियो को बहुत ही वैलिड पॉइंट्स पे बता सकता हूँ, क्योंकि मैं किताबों में नहीं, वास्तव में इसको महसूस किया हूँ कि फ्रस्ट्रेशन का जो टॉप लेवल होता है उसको कैसा होता है, वो जो फ्रस्ट्रेशन का सबसे टॉप लेवल हो सकता है, मैं I am not going to explain, I am not going to share those kind of details, but life में कई बार ऐसे आया है पॉइंट्स जिसमें कि फ्रस्ट्रेशन के सबसे शिखर पे जाके खड़ा हूँ, जहाँ पे चारों तरफ कुछ नहीं दिख रहा है और मैं फ्रस्ट्रेशन के टॉप शिखर पे खड़ा हूँ। और पता है, वहाँ से जब बाहर निकलता था, वहाँ से जब बाहर खुद को निकालता था तो लगता था कि मैं एक नया जन्म लिया हूँ। बस आपको वही नया जन्म लेना है, सुसाइड नहीं करके। दो तरीके से है, सुसाइड होके नया जन्म लेना और वो माइंड से एक नया जन्म लेना। अपने आप से इंट्रोस्पेक्शन करना है। आपसे नहीं हो रहा है तो आप हमसे बात कीजिए, मैं हूं ना। क्या दिक्कत आ रही है? एग्जाम कुछ नहीं है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम एक हिस्सा है। भाई मैं बता रहा हूं, Government job वाले लोगों को साथ में देख रहा हूं, फ्रस्ट्रेट है। जॉब से सिर्फ और सिर्फ आपके, आपका जीवन यापन चलेगा, तो जॉब आज नकल हो ही जाता है। अगर आप लगे हुए हैं तो आज नकल नौकरी मिलती ही मिलती है, ये सत्य है। जैसे मृत्यु एक सत्य है, उसी तरीके से अगर आप लगे हुए हैं तो नौकरी मिलेगी ही मिलेगी। उससे नहीं डरना है कि जीवन में क्या होगा। सेमेस्टर में मार्क्स नहीं आ रहे हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता है, कोई पूछने वाला नहीं है कि आपका बीटेक में, बीएससी में, बीए में, ट्वेल्थ में, टेंथ में कितना मार्क्स था। हाँ, एक स्टैंडर्ड मार्क्स को हम मेंटेन करेंगे और नहीं आ रहा है तो कोशिश करेंगे, कोशिश तो कर सकते हैं। सुसाइड कर लेने से जिंदगी खत्म हो जाएगी।
सुसाइड से तो बेटर है कि हम पढ़े मूर्ख ही रहे। क्या दिक्कत है? बहुत लोग बहुत कुछ किए, बहुत पैसा है दुनिया में, बहुत पैसा है यार। ये एकेडमिक्स कुछ नहीं है, एकेडमिक्स में पैसा कहाँ है? मैं रिसेंटली ट्रेडिंग्स में को देखा, ट्रेडिंग्स पे एक बुक पढ़ा, लोगों को देखा जो ट्रेड करते हैं, नॉलेजेबल लोग, कोई सीए नहीं है, बहुत लोग हैं विदाउट सीए बैकग्राउंड के हैं जो ट्रेडिंग करके छाप रहे हैं पैसा। नौकरी से क्या होगा, पचास हज़ार का सैलरी मिलेगा, अच्छी बात है, बट अगर नहीं हो रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। सेमेस्टर में मार्क्स नहीं आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, बट इन सब का सोल्यूशन सुसाइड नहीं है। अगर आपके मन में थोड़ा भी ये आ रहा है दोस्त कि सुसाइड कर लेते हैं, तो रुक जाओ, क्योंकि ये सोल्यूशन कभी है ही नहीं। मैं बोलता हूं ना, बुक्स पढ़ो, कई सारे बुक्स है, जैसे ये बुक मैंने भी पढ़ा, बहुत खूबसूरत बुक है, बहुत ही खूबसूरत बुक है। सी ब्यूटी ऑफ माइंड, इसको समझना है भाई, मेरे, मेरे भाई, ये माइंड को समझना है। ये साला माइंड इतना, मतलब गाली देने का मन नहीं करता है, बट ये माइंड साला इतना चूतिया बनाता है ना कि तुम्हें ये माइंड शिखर पे पहुंचा देगी और यही माइंड तुमको ना कुत्ता बना देगी, सड़क पे ला देगी। तो ये माइंड ना बहुत ही पावरफुल टूल है, बहुत ही पावरफुल टूल है। इस माइंड को यूज करना सीखो। यूज करना सीखने का मतलब है माइंड को मैनेज करना है, स्ट्रेस को मैनेज करना है, एंजाइटी को मैनेज करना है, Motivation को कैसे मैनेज करना है, कैसे सेल्फ मोटिवेट होना है, ना कि लोग कैसे मोटिवेट कर रहे हो। ये सब कहां से आएगा? किताब पढ़ने से आएगी। एक ही मात्र सोल्यूशन है किताब पढ़ना, इसके अलावा मुझे नहीं लगता है कोई सोल्यूशन है। दो सोल्यूशन, सॉरी दो सोल्यूशन, एक किताब पढ़ो या काम करो। काम करने से भी दिमाग वो होगा, विकास होगा, उसके बाद ये सब कुछ नहीं करोगे, या फिर किताब पढ़ोगे तो तुम्हें बहुत चीजें समझ में आएगी। दोस्त जिंदगी बहुत खूबसूरत है यार, स्ट्रगल है, कोई दिक्कत नहीं है। स्ट्रगल है तो क्या दिक्कत है, क्या दिक्कत है स्ट्रगल यार, स्ट्रगल में मजा है यार, सच्ची बता रहा हूं। जब तुम बैक पीछे पलट के देखोगे ना तो वो स्ट्रगल तुम्हें महसूस होगा, और जो आज तुम स्ट्रगल कर रहे हो इसको तुम कल पीछे पलट के देखोगे तो फिर ये लगेगा यार क्या दिन थे, वापस नहीं मिलेंगे वो दिन। ओके, मैं चाह के भी ना अब वो स्ट्रगल नहीं कर सकता हूं। एक टाइम मजा आता था जब साइकिल से ट्यूशन्स पढ़ाने को मिलता था, वो अब आज, आज नहीं पढ़ा सकता हूं ना, वो स्ट्रगल नहीं कर सकता हूं, तो उस स्ट्रगल को सिर्फ याद कर सकता हूं। जो आज स्ट्रगल कर सक, कर रहा हूं इसको कल मैं याद करूंगा तो और मजा आएगा, वो बहुत मजा आएगा। अब, अब हम लोग जल्दी, अब, अब हम लोग दाल भात चोखा जल्दी कम ही खाते हैं, लेकिन जिस दिन दाल भात चोखा खाते हैं उस दिन याद करते हैं कि हम टेंथ में थे, ट्वेल्थ में थे, किसी कमरे में छोटा सा कमरा था, चार सौ रुपये भाड़ा देते थे और दाल भात चोखा खाते थे। आज तो दाल भात चोखा मजबूरी में नहीं खाते हैं, याद करने के लिए खा, खा लेते हैं। इसलिए दोस्त स्ट्रगल है, मजा है लाइफ में।
कुछ भी हो, मैं यहाँ पे हूँ। कमेंट करना, पिंग करना, इंस्टाग्राम पे आना, टेलीग्राम पे आना, मेरा फ़ोन नंबर ले लेना, मुझसे बात करना। मैं हूँ दोस्त तुम्हारे पास, डोंट वरी। कुछ भी होगा यार, ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो सकता है, तुम्हें सेमेस्टर में कम मार्क्स आ रहे हैं, तुम्हारे फाइनेंशियल कंडीशन ठीक नहीं होगा, तुम्हारा ब्रेकअप हो गया होगा, तुम्हारे घर वाले तुम्हें नहीं समझ रहे हैं, ब्ला ब्ला ब्ला। इससे ज़्यादा कुछ और हो सकता है? इससे ज़्यादा और कोई प्रॉब्लम्स नहीं है। मुझे नहीं लगता इससे ज़्यादा कोई प्रॉब्लम ज़्यादा है। इन्हीं प्रॉब्लम में लोगों को मैं देखा हूँ फंसा हुआ, और यही प्रॉब्लम एक टाइम ऐसा आता है जब आपका माइंड को ना पूरी तरीके से वो कब्जा में कर लेता है और आपको मजबूर कर देता है। Thank you guys, hope करते हैं कि आप मेरी बातों को समझोगे।